Mudda Aap Ka लेकर मैं आकांक्षा हाजिर हूं। आज विश्व धरोहर दिवस है और आप सभी को इसकी ढेर सारी शुभकामनाएं। छत्तीसगढ़ को धरोहरों के राज्य के नाम से जाना जाता है। सिरपुर में 5वीं शताब्दी से 8वीं शताब्दी तक बौद्ध संप्रदाय के धरोहर मिलते हैं, जिसमें संघाराम बौद्ध विहार के धरोहर के साथ वैष्णव संप्रदाय के लक्ष्मण मंदिर, शैव संप्रदाय के मंदिर मिलते हैं। कबीरधाम जिले के कवर्धा की यदि हम बात करें तो 7 से 11वीं शताब्दी के बीच पर्वत श्रृंखला के बीच बना मंदिर भगवान शिव को समर्पित है। इस मंदिर में खजुराहो की झलक दिखाई देती है। इसे छत्तीसगढ़ का खजुराहो भी कहा जाता है। इसी तरह बस्तर की यदि हम बात करें तो बस्तर के घने जंगलों में तीरथगढ़ फॉल्स के पास स्थित है अद्भुत गुफाएं। 2 किलोमीटर लंबी इस प्राकृतिक गुफा की खोज 1900 के दशक में की गई थी। ऐसी बहुत सारी रोचक बातें हैं जो हमारे छत्तीसगढ़ के धरोहर से जुड़ी हुई हैं। आज इसी विषय पर हम बात करेंगे, पर इससे पहले कि अपने मेहमानों से आपका परिचय कराएं, पहले देखते हैं ये खास रिपोर्ट। छत्तीसगढ़ प्रदेश के जगदलपुर शहर से लगभग 45 किलोमीटर दूर ये गुफा मौजूद है, जहां पहुंचने के लिए जगदलपुर से कैशलूर से होते हुए सुकमा राष्ट्रीय राजमार्ग से लगा हुआ एक चेक पोस्ट है, जहां से इस गुफा के अंदर जाने के लिए गाइड और खुले वाहन उपलब्ध रहते हैं, जहां से आगे का सफर शुरू होता है। चेक पोस्ट से 8 किलोमीटर कच्चे रास्ते और घाटी को पार करते हुए गुफा के द्वार तक हम पहुंच सकते हैं।
अब हम पहुंच चुके हैं कुटुमसर गुफा के पास और यहाँ पे हमको गाड़ी खड़ा करके जाना होगा और आगे बमुश्किल 100 मीटर में ही गुफा का द्वार है। उसके बाद हम आपको अंदर का दृश्य दिखाएंगे। आप tv24 के साथ बने रहिए। छत्तीसगढ़ प्रदेश के कोने-कोने में ऐतिहासिक धरोहर मौजूद है। उसी में से एक बस्तर की बात करें अगर, तो बस्तर में कई ऐसे क्षेत्र हैं, कई ऐसे पर्यटन क्षेत्र मौजूद हैं, स्थल मौजूद है जहां पर लोग पर्यटक के दृष्टिकोण से आते हैं। हम इस वक्त मौजूद हैं कोटुमसर गुफा के मुहाने पर। राष्ट्रीय कांगेर वैली का एरिया है, राष्ट्रीय उद्यान है। उस उद्यान के भीतर में कोटुमसर गुफा मौजूद है। उसका जाने का ये रास्ता है। इस रास्ते से हम कोटुमसर गुफा की ओर जाएंगे। हम आपको कोटुमसर गुफा के इतिहास के बारे में बताएंगे, क्या है उस कोटुमसर गुफा के पीछे का इतिहास, क्या है उसके पीछे का रहस्य। आइए जानने के लिए हमारे साथ।
ये गुफा 1950 में स्थानीय लोगों की मदद से प्रोफेसर शंकर तिवारी ने खोज की थी। स्थानीय लोग यहाँ शिवलिंग पर पूजा करने आते हैं। इस गुफा की कई किंवदंतियां प्रचलित हैं। वनवास के दौरान भगवान श्री राम ने यहाँ पर समय बिताया था। यही इस गुफा के भीतर का रहस्य है। ऐसा कहा जाता है कि भगवान श्री राम ने यहीं पर प्रभु शिव की उपासना की थी और आगे का सफर भी यहीं से शुरू किया था। इस मार्ग को राम वनगमन पथ के नाम से भी जाना जाता है।
बस्तर, जिसको हम लोग दंडकारण्य भी कहते हैं, यहाँ पर बहुत सारी गुफाएं हैं। या ये यह कह सकता है कि बस्तर जो है पाताल लोक भी है बस्तर में। इन गुफाओं में सबसे जो चर्चित गुफा है उसका नाम है कोटमसर। ये गुफा लगभग लगभग आधा किलोमीटर लंबा है और विश्व के बीसवीं गुफा इसको माना जाता है। अमेरिका में जो कार्ल मार्क्स नाम का एक गुफा है उससे इसकी तुलना की जाती है। कोटमसर गुफा करोड़ों साल पुराना है और आज भी वहां पर शोध कार्य जारी है और नई नई गुफाएं वहां मिल रही हैं। कोटमसर की गुफाओं में स्टेटलाइट चूने की संरचनाएं हैं जो लोगों को आकर्षित करती है।
कुटुमसर गुफा के भीतर जाने का रास्ता काफी सकरा है। मुहाने पर कंक्रीट और लोहे की घुमावदार सीढ़ियां लगाई गई हैं, जिनके सहारे नीचे उतरा जाता है। ये गुफा भूतल के नीचे 50 से 150 फीट की गहरी बताई जाती है। यही इसकी लंबाई दो किलोमीटर है। कुटुमसर की गुफा में बनी आकृतियां इस गुफा के भीतर चुने हुए पत्थर से बनी हैं। गुफा के अंधेरे में जब टॉर्च से रोशनी की जाती है तो यहाँ चूना पत्थर से बनी विभिन्न आकृतियां चमक उठती हैं, जिन्हें देखकर लोग मंत्रमुग्ध हो जाते हैं। आपको इन आकृतियों में जितने रूप पसंद हैं उतने ही रूप देखने को मिलेंगे। पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करती ये गुफा न केवल ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण है, बल्कि धार्मिक रूप से भी महत्वपूर्ण है।
इस गुफा को मतलब 1900 के आसपास स्थानीय आदिवासी लोग के द्वारा कोटमसर के लोगों के द्वारा देखा गया था 1900 में। तो उन्नीस सौ इक्यावन में कोई डॉक्टर शंकर तिवारी द्वारा इस गुफा को सर्वे किए और उन्नीस सौ अंठावन से इस गुफा को मतलब पब्लिक देखा जा रहा है, मतलब पर्यटकों के लिए अलाउ हो गया है। इस गुफा में सर तो अंधी मछली ब्लाइंड फिश है जो मतलब इसी गुफा में पाए जाते हैं और बाकी दूसरा गुफा में तो मेरे को नहीं पता सर।
छत्तीसगढ़ का पाताल लोक कहे जाने वाले कुटुमसर गुफा और कैलाश गुफा को भी देखने बड़ी संख्या में पर्यटक आते हैं। कांगेर वैली नेशनल पार्क पहुंच रहे हैं तो याद रखिए कि यहाँ पर इस गुफा में मौजूद अंधी मछलियों को देखना ना भूलें। इन मछलियों को देखकर आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे। दरअसल कैलाश गुफा और कुटुमसर गुफा में मौजूद ये मछलियां देखने दुनिया भर से लोग यहाँ आते हैं।
खास बात यह है कि छत्तीसगढ़ में केवल इसी पाताल लोक के कुंड में इस तरह की अलग प्रजाति की मछलियां देखने को मिलती हैं। गुफा के भीतर कुंड में अंधी मछलियां पाई जाती हैं। कांगेर वैली नेशनल पार्क में मौजूद कुटुमसर गुफा और कैलाश गुफा जमीन से करीब 40 से 50 फीट गहरा है। करीब 200 फीट तक ऊंची दीवारें और इसके छत पर झूमर नुमा आकृतियां यहां पहुंचने वाले पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित कर ही लेती हैं। TV24 news की टीम ने गुफा में स्थित भगवान शिव के शिवलिंग का विशेष कवरेज किया। टीम ने इस पूरे कवरेज के दौरान ये महसूस किया कि प्रभु श्री राम वहां आसपास हर एक कण में मौजूद हैं। जरूर प्रभु श्री राम यहाँ आकर अपने आराध्य सदाशिव की पूजा में लीन रहे होंगे, इसलिए यहाँ पर मन को सुकून मिलता है। छत्तीसगढ़ प्रदेश सरकार ने भी इन धरोहरों को संरक्षित कर रखा है ताकि क्षेत्रीय लोग यहाँ पर आकर इस आध्यात्मिक और ऐतिहासिक स्थल को जरूर देख सकें। तो इस रिपोर्ट के बाद चलिए आज हम बात करेंगे विश्व धरोहर दिवस की और बात करेंगे छत्तीसगढ़ के खास धरोहर के बारे में। पर आपको मिलवा दें अपने मेहमानों से। हमारे साथ आज मेहमान के रूप में जुड़ रहे हैं डॉक्टर रमेंद्र नाथ मिश्र, जो कि वरिष्ठ इतिहासविद हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं वरिष्ठ सहायक प्राध्यापक डॉक्टर नितेश मिश्रा। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत, नमस्कार। डॉक्टर रमेंद्र नाथ मिश्र जी, आपसे सबसे पहला सवाल तो ये है कि धरोहर हम किसे माने और किसे ना कहें?
धरोहर वास्तव में मानव संस्कृति का एक प्रामाणिक स्वरूप है। छत्तीसगढ़ की बात जब हम करें तो धरोहर के अंतर्गत में यहाँ पर इतिहास के जितने भी स्रोत हमको मिलते हैं और विशेष करके जैसे मंदिरों को धरोहर के रूप में हम लेते हैं, तालाबों को धरोहर के रूप में लेते हैं, प्राकृतिक संरचना से संबंधित जो स्थान है पर्यटन स्थल उनको हम लेते हैं और इस सरोवर हमारी धरोहर तो हम मान के चलते ही हैं, पुराने पुराने काफ़ी हज़ारों साल पहले भी बने हुए हैं। तो और जितनी भी पुरानी चीज़ें हैं उनको भी हम वैसे तो परिभाषित दृष्टि से आधुनिक में पचहत्तर साल पुराने को माना जाता है, लेकिन सही अर्थों में जितनी भी पांडुलिपियां हैं, सिक्के हैं, ताम्रपत्र हैं, स्तंभ खंड हैं, ये सब एक प्रकार से धरोहर के रूप में हमारे सामने से सहेज करके रखे जाते हैं। और धरोहरों की शुरुआत हम करें तो प्रागैतिहासिक चित्रकला जो सिंघनपुर कबरा पहाड़ या जैसे हमने अन्वेषित किया था चितवा डोंगरी बघेल जी के साथ भगवान सिंह के, तो वो एक है।
जी। हम्म।
तो ऐसे बहुत सारे हमारे छत्तीसगढ़ में सब मिलते हैं। तो इन सब धरोहरों को आज विश्व धरोहर दिवस के अवसर पर निश्चित रूप से मैं सभी को हार्दिक शुभकामनाएं देते हुए उनसे ये आग्रह करना चाहूँगा कि इसको सिर्फ एक दिन धरोहर दिवस के दिन ही याद न रखें, बल्कि इसको आप ये मान के चलें कि साल का प्रत्येक दिवस हमारे लिए धरोहर को बचाने के कर्तव्य रूप में हमको याद करना होगा, सोचना होगा।
हम्म।
और मैं तो मान के चलता हूँ कि छत्तीसगढ़ जो है वो धरोहरों का गढ़ रहा है और चारों दिशाओं में हम जाएं तो निश्चित रूप से रामगिरी सरगुजा हो या जैसे कुटुमसर की बात हुई, डोंगरगढ़ की तरफ अम्बागढ़ की जो गुफा है या सारंगढ़ की तरफ, तो ये सब अपने अपने इतिहास को समेटे हुए हैं।
हम्म।
और इस रूप में हम देखें जैसे कि प्रत्येक राजा महाराजा या जमींदार के परिवार में लोगों में एक परंपरा रही है कि अपने धरोहरों को सुरक्षित रखना, तो उसमें सभी प्रकार की चीज़ों को लेकर के हम देख सकते हैं कि किसको किस दृष्टि से देखा जाए और कौन सा धरोहर जो है इतिहास में या आने वाली पीढ़ी के लिए महत्वपूर्ण है।
जी।
जैसे कि आपने सिरपुर की बात कही तो निश्चित रूप से सिरपुर तो ये मान के चलिए कि छत्तीसगढ़ के महासुगुप्त बालार्जुन का समय जो स्वर्ण कहा जाता है, बालचंद्र जैन का उसको, और से हमको वहाँ पर सर्वधर्म समभाव और सामाजिक समरसता का प्रमाण देता है वहाँ का धरोहर।
जी।
जैन धर्म हो, बौद्ध धर्म हो, शैव धर्म हो, शाक्त धर्म हो, तो इस प्रकार से सभी प्रकार का एक सामंजस्य हमको दिखाई देता है। तो ऐसे ही रतनपुर है, बारसूर है, मल्हार है और काफ़ी स्थान है देखे करके हम लें तो, तो इन सब धरोहरों को पाठ्यक्रम में सम्मिलित करके प्राथमिक सब बच्चों से लेकर आगे उनकी जानकारी में होना चाहिए कि हम जिस जगह रहते हैं, जिस अंचल में रहते हैं, वह अंचल हमारे लिए कितना महत्वपूर्ण है, धरोहर का ज्ञान उनको देना चाहिए।
जी। जी, आपने बहुत अच्छे से हमें बताया कि हम धरोहर किसे माने। डॉक्टर नितेश, आपकी तरफ रुख करते हैं, आप सहायक प्राध्यापक हैं, तो आपसे जानना चाहेंगे पठन पाठन में जब हम इसका जिक्र करते हैं तो इसकी शिक्षा हमें कब से कब तक रखनी चाहिए और क्या आपको लगता है कि इतिहास की शिक्षा अनिवार्य कर देनी चाहिए हर विषय के साथ?
निश्चित तौर पर आकांक्षा जी, इतिहास एक ऐसा विषय है जिसको अनिवार्यतः सभी छात्रों को पढ़ाया जाना चाहिए। वर्तमान में इसको लेकर के प्रयास भी प्रारंभ किए गए हैं।
जी।
निश्चित तौर पर प्रत्येक बच्चे को ये जानना होगा कि हमारे पूर्वज किस प्रकार के थे, भारत का इतिहास कितना गौरवशाली इतिहास रहा है। इस दृष्टिकोण से इतिहास को पढ़ाया जाना बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि इतिहास हमें अतीत के बारे में बताता है और जिस व्यक्ति को अपने अतीत की जानकारी होगी वो निश्चित तौर पर उसका वर्तमान भी अच्छा होगा और उसका भविष्य भी अच्छा होगा।
जी।
इस पॉइंट ऑफ व्यू से इतिहास बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है। इसको प्रत्येक कक्षा में, मेरा ख्याल से कक्षा छह ऑनवर्ड्स इसको तो बिल्कुल मैंडेटरी तरीके से लागू कर देना चाहिए कि प्रत्येक बच्चे को ये इसका पढ़ाई कराई जाए।
जी, आपने जिस तरह से बात की कि इतिहास के शिक्षक होने के नाते आप ये महसूस करते हैं कि हर एक विषय जो है, हर एक छात्र के लिए इतिहास पढ़ना बेहद ज़रूरी है, ना केवल अपने शहर को जानने के लिए, अपने गांव को जानने के लिए, बल्कि अपने इतिहास को जानने के लिए भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आ, हम डॉक्टर रमेंद्रनाथ मिश्र जी की तरफ रुख करेंगे। सर, आपसे हम जानना चाहेंगे, जब हम बात कर रहे हैं इतिहास की तो इतिहास के साथ साथ पुरातत्व भी एक बहुत महत्वपूर्ण विषय हो जाता है। विश्व धरोहर की यदि हम बात करते हैं तो ये जिस भी जगह को जब हम धरोहर के रूप में एक्सेप्ट करते हैं तो किन किन बातों का हमें ख्याल रखना होता है?
वास्तव में पुरातत्व जो है वह इतिहास, संस्कृति की जड़ के रूप में हम उसको देख सकते हैं और उत्खनन के माध्यम से या पुरातत्व के माध्यम से इतिहास के धरोहर या तथ्य जब हमारे सामने आते हैं तो बहुत सारे सत्य उजागरित हो जाते हैं।
जी। हम्म।
मेरा सौभाग्य रहा कि आज विश्व धरोहर दिवस के एक दिन पूर्व मैं एक नई खोज जो महाकौशल इतिहास परिषद, प्राचीन भारतीय इतिहास संस्कृति विभाग, रविशंकर विश्वविद्यालय के माध्यम से जो 27 तारीख को पिछले माह का सामने आया था, उसको कल अन्वेषित करने, सर्वेक्षण करने, तो वहाँ के पौड़ी और मौदा गांव रतनपुर के पास में, तो वहाँ के पूरा मैंने एक अवलोकन निरीक्षण किया सब दल के विद्वानों के साथ में, वहाँ के तालाबों को देखा, तो वास्तव में लगता है कि छत्तीसगढ़ के कण कण में इतिहास के तथ्य बिखरे पड़े हुए हैं और उसको हमको अन्वेषित करके सामने लाना चाहिए, जो कि एक प्रकार से नहीं हो पाता है।
जी। हम्म। जी। हम्म। जी।
डॉक्टर राधाकृष्णन का कहना था कि इतिहास जो है राष्ट्र की स्मरण शक्ति है, तो निश्चित रूप से हर व्यक्ति को, हर परिवार को, हर समाज को अपने परिवार, समाज और परिक्षेत्र की जानकारी तो इतिहास के रूप में होना चाहिए।
जी।
साथ ही साथ उनको ये भी देखना चाहिए कि हम अपने घर में तो हमारे घर में तो धरोहर के कुछ पन्ने बिखरे नहीं पड़े हुए हैं। निश्चित मानकर चलिए, बहुत सारे स्थानों पर मैंने देखा कि पूजा की जगह में लाल कपड़े में लपेट करके रखा जाता है, तो कहीं ताम्रपत्र रहता है, कहीं पांडुलिपियाँ रहती हैं, कहीं ताड़पत्र रहता है।
हम्म।
तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें हैं, यहीं से हम खोजना शुरू करें तो धरोहर हमारे सामने आते जाएंगे।
जी।
हमारे देश का एक प्रकार से जैसा समुचित ध्यान इस दिशा में देना चाहिए था वो नहीं हो पाया था, तो उसको देखते हुए धरोहर के रूप में इन सब चीज़ों को, बहुत पुराने मकान हैं, चित्रकला है और जितनी काष्ठ कला है या दीगर चित्र जो है वह एक प्रकार से देखा जाए तो उस, इसके धरोहर के अंतर्गत में आते हैं और इसमें पूरा से लेकर के मध्य अधुना तक जितना भी हो सके हमको अधिक से अधिक कोशिश।
जी।
पर हाँ, एक चीज़ निश्चित मैं इतिहास का अध्येता के नाते कहना चाहूँगा कि इतिहास में जो तथ्य हमको मिलते हैं वो सत्य को उजागर करते हैं।
जी।
तो निश्चित रूप से पुरावशेषों को या इतिहास के धरोहरों को जब हम कुछ उसके बारे में बोलें या रखें, सामने करें, तो उसमें इनका हमको आत्मसात करना होगा। ठीक है, किंवदंती है, आस्था है, कुछ बातें हैं, वो एक आधार हो जाती है पगडंडी की तरह, पर हमको निश्चित रूप से इन सबको लेकर के हम चलेंगे तो देश का एक नया इतिहास जो अब स्वरूप उभरते जा रहा है सामने आएगा और वो जो हमारे इसके पहले कुछ इतिहासकारों ने जो लिखा था वो धीरे धीरे वो मिटते जाएगा, क्योंकि सत्य जो है सामने आएगा तो पुराने तथ्य मिटते जाएंगे।
हम्म। जी। डॉक्टर नितेश, आपसे जानना चाहेंगे, जब हम इनकी सुरक्षा की बात करते हैं तो इनके संरक्षण और संवर्धन में सरकार की क्या भूमिका हो सकती है?
देखिए मैडम, जहाँ तक पूरा स्थलों के संरक्षण की बात है, निश्चित तौर पर सरकार की ही बड़ी भूमिका है।
जी।
सामान्यतः जब हम फील्ड सर्वे पे छात्रों के साथ जाते हैं, जैसे मैं प्राचीन भारतीय इतिहास, संस्कृति एवं पुरातत्व विभाग पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय से आता हूँ, तो हमारे यहाँ एक एजुकेशनल टूर, एक करिकुलम का पार्ट है हमारे।
हम्म। जी। हम्म। जी।
जब हम छात्रों को पुरास्थलों पर लेकर के जाते हैं तो हम देखते हैं कि जो एक लेमैन है उसको अपनी धरोहरों के प्रति उतनी ज्यादा अवेयरनेस नहीं है, वो कहीं ना कहीं कुछ उसको डिस्ट्रॉय करता हुआ मुझे दिखता है।
हम्म।
मोटे तौर पर बताऊं मैं आपको, भारत सरकार से मुझे रॉक पेंटिंग पे कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स मिले हुए हैं जिस पे मैं काम कर रहा हूं।
जी।
मैं सरगुजांचल में घूम रहा था तो मैंने कुछ रॉक शेल्टर्स के पास जो रॉक पेंटिंग बनी होती है उसमें देखा कि लोगों ने अपने नाम लिख दिए हैं, तो कहीं ना कहीं ये लैक ऑफ अवेयरनेस है।
हम्म। हम्म। जी।
तो मैं चाहता हूं सरकार से ये अपील करता हूं कि इस प्रकार के पुरास्थलों के पास कहीं ना कहीं वो एक बोर्ड लगा के रखें, कम से कम एक गार्ड की नियुक्ति वहां पे करें कि लोगों को वो अवेयर कर सके कि ये आपकी धरोहर है और हजारों वर्षों से सुरक्षित है, तो इसको और, और भी समय तक इसको सुरक्षित रखा जाए ताकि हमारी आगत पीढ़ी भी इसको आकर के देख के कुछ सीख सके।
हम्म। जी।
तो ये सरकार की बड़ी भूमिका होती है और विश्वविद्यालयों के माध्यम से हम लोग लगातार कहीं न कहीं पुरातत्व जागरूकता के लिए कुछ ना कुछ करते रहते हैं। जब भी कोई संगोष्ठियों का आयोजन करते हैं तो मंच के माध्यम से ये बात बताते हैं कि लोगों को अपनी पूरा संपदा के प्रति, अपने धरोहर के प्रति निश्चित रूप से सजग होना चाहिए और लोगों के अंदर धीरे धीरे मैडम अब अवेयरनेस आ भी रहा है।
जी।
अगर सरकार इसमें पहल करेगी तो निश्चित तौर पर अपनी पूरा संपदा, अपने धरोहर को लोग और अच्छी तरीके से सजोएंगे।
जी।
और मैं एक बात और कहना चाहता हूं, अभी एक बड़ा अच्छा प्रश्न था आपका कि इतिहास की पढ़ाई कब से प्रारंभ कराई जाए।
हम्म। जी।
तो यदि बच्चा बहुत ही छोटी उम्र से इतिहास को पढ़ने लगेगा तो उसको अपने धरोहरों की समझ हो जाएगी।
हम्म।
और जब बाल्यकाल से ही कोई व्यक्ति अपने धरोहरों के प्रति अवेयर हो जाएगा तो जब वो उस पुरास्थल पे जाएगा तो कभी उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये सारी बातें मैडम अवेयरनेस की हैं, हमको उनको अवेयर करना होगा, अपनी जो नई पीढ़ी है उसको अवेयर करना होगा।
जी।
जी मैम।
जी। डॉक्टर रमेंद्रनाथ मिश्र, आपसे जानना चाहेंगे, आजकल जिन धरोहरों को सरकार ने अपनी कस्टडी में ले रखा है, अब उनका रंग रोगन किया जा रहा है, उनका मूल स्वरूप भी बदला जा रहा है, ये कितना उचित है?
ये एक प्रकार से देखा जाए तो इतिहास को नष्ट करने की एक प्रक्रिया है। मैं शुरू से जैसे देख रहा हूँ, मैंने रायपुर की इतिहास की खोज की तो आश्चर्य लगता है कि 1970 में मैंने एक लेख लिखा था, खारून तट पर प्राचीन सभ्यता का अवशेष।
हम्म।
पुरातत्व अधिकारी मेरे साथ गए थे, लेकिन आज तक उस स्थान में उत्खनन का काम खारून नदी के किनारे नहीं हो पाया।
जी।
रायपुर का किला बूढ़ा तालाब के बाजू में है, उसका उत्खनन काम नहीं हो पाया। तो लापरवाही ही कह सकते हैं इसको। और निश्चित मान करके चलिए कि और जैसे आपने कहा chhattisgarh के जितने भी स्थानों में आप जाएंगे तो पाएंगे कि उसका मूल स्वरूप जो है एक प्रकार से नष्ट होते जा रहा है।
जी।
तो एक नागरिक के नाते मैं आग्रह करना चाहूँगा प्रशासन शासन से कि इस दिशा में भी जैसे अन्य कार्य करते हैं इस पर भी वो ध्यान दें।
जी। हम्म।
एक उदाहरण मैं दूंगा कि हमारा देखिए कि अठारह सौ सड़सठ का जो एक नक्शा है रायपुर का पहला नक्शा मेरे पास, उसमें म्यूजियम का चित्र दिया हुआ है।
जी।
रायपुर के म्यूजियम को राजनांदगांव के राजा महंत घासीदास जी ने बनवाया था, देश का आठवां छत्तीसगढ़ एमपी का पुराना और दिल्ली से पुराना कह लीजिए उसको। तो इतना अच्छा म्यूजियम और वो अष्टकोणी भवन है, ब्रिटिश अच्छा कला का नमूना है।
जी।
उस, उसके लिए आप मैं आज तक संघर्ष कर रहा हूँ चालीस पचास वर्षों से कि ऐतिहासिक धरोहर के रूप में उसको संरक्षित संवर्धित किया जाए।
जी।
अच्छा, दुख इस बात का है कि वो सरकार की संपत्ति है, पहला राजपत्र में छप चुका है, इसके बावजूद भी बा, बाजू में है वो ऑफिस जो वहाँ जहाँ से स्थापना हुई थी, जिसको हमारे यहाँ बच्चे लोग पहले उसका अजायब घर कहते थे, कोई ध्यान मतलब मैं कह सकता हूँ स्पष्ट रूप से कि अपेक्षा अनुकूल ध्यान रख रखाव संरक्षण संवर्धन नहीं हो रहा है।
जी।
आप जा कर देखें संग्रहालय परिसर में जैन मूर्तियाँ किस प्रकार से वहाँ रखी हुई हैं। मैं पुरातत्व परिषद था तो उसके थोड़ा बहुत जो भी सुझाव दिया।
जी।
विश्वविद्यालय में डॉक्टर ध्यानेश्वर संग्रहालय खोलने की कोशिश की थी उन्नीस सौ सत्तर से, तो आज तक ना यूनिवर्सिटी ने न शिक्षा विभाग ने कोई ध्यान। तो हम तो जागरूक रहते हैं, सब कुछ रहते हैं, अपने प्रयास से करते हैं, लेकिन सही अर्थों में सरकार को बहुत ही जागरूक रहना होगा। बाईस साल हो गए छत्तीसगढ़ को बने हुए और मैं शुरू से जुड़ा हुआ हूँ, तो मुझको काफ़ी दुख भी लगता है।
जी।
बहुत सारे जैसे कैसरीन दरवाज़ा है, कैसरीन दरवाज़ा हमारे और ललित इन कारण बचा नहीं तो तोड़ा था रवि भवन में, तो उसको उसको मैं एक चार मीनार का छोटा भाई कहता हूँ, तो उसका दो मीनार तो अवैध कब्जे नगर निगम ने खुद रख लिया है, ऊपर विज्ञापन कर दिया है।
हम्म। जी। जी।
कोतवाली भवन है, देखिए ऐतिहासिक धरोहर सबके नजरों के सामने मिट्टी में मिला दिया गया। इसी प्रकार से जितने भी रायपुर के अधिकांश ऐतिहासिक भवन जो है वो नष्ट कर दिए गए। अभी भी मैं इस बात के लिए लगा हुआ हूँ कि दुर्ग का जो हिंदी भवन है वो ऐतिहासिक धरोहर है, उसको बचा लो, क्योंकि देश में किसी भी हिंदी भवन के नाम से ऐसा सुंदर धरोहर नहीं है।
हम्म।
तो है बहुत सारी चीज़ें इसमें निश्चित रूप से शासन को और जनप्रतिनिधि को गंभीरता से सोचना होगा, नागरिकों को सोचना पड़ेगा, युवकों को सोचना पड़ेगा, छात्रों को सोचना पड़ेगा, तभी हम इस पल को आगे बढ़ा सकते हैं।
जी। जी, डॉक्टर नितेश, आपसे जानना चाहेंगे, जब हम दूसरे राज्यों में जाते हैं तो वहाँ हमें गाइड की फैसिलिटी मिलती है जो हमें वहाँ का इतिहास बताती है और उसके पुरातत्व के महत्व को भी समझाती है। लेकिन जब हम छत्तीसगढ़ की बात करते हैं तो हमको वो परंपरा यहाँ पे नहीं दिखती। तो क्या आपको नहीं लगता कि इतिहास के छात्रों के लिए ये सुनहरा अवसर है और यहाँ पर उनको एक अच्छा स्कोप भी मिलेगा अपने इतिहास को जानने और बताने का? एक गाइड के रूप में हमारे इतिहास के छात्रों को अवसर दिया जाना चाहिए, आपका क्या मत है?
देखिए मैडम, निश्चित रूप से जो पर्यटन के दृष्टिकोण से बड़े राज्य हैं, जैसे मैं गुजरात का उदाहरण लेना चाहता हूँ यहाँ पर मैडम, वहां पर आप देखते हैं कि वेल ट्रेन्ड गाइड हमको दिखाई पड़ते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
हम राजस्थान जाते हैं, वहां पे मैडम कभी भी आप जाएंगे, जिन किलों के बाहर आप जाएंगे, आपको वेल ट्रेन्ड गाइड मिलेंगे, वो आपको अच्छे से गाइड करते हैं।
जी। हम्म।
छत्तीसगढ़ मैडम पर्यटन के दृष्टिकोण से और खास करके पूरा पर्यटन के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। मैंने इसको समझा है और मैडम कहीं ना कहीं इस कमी को भी देखता हूं कि यहाँ पे उतनी संख्या में गाइड अवेलेबल नहीं है।
जी।
कारण मैडम उसका क्या है कि छत्तीसगढ़ के जिन जिन कॉलेजों में मैडम इतिहास की पढ़ाई होती है वहां पे पुरातत्व को उससे अलग रखा गया है।
हम्म। हम्म। जी।
पूरे प्रदेश में केवल तीन जगह पे प्राचीन भारतीय इतिहास, संस्कृति एवं पुरातत्व की पढ़ाई होती है।
हम्म।
उसमें सर्वप्रथम मैं नाम लेना चाहूंगा पंडित रविशंकर शुक्ल विश्वविद्यालय रायपुर का, उससे संबद्ध छत्तीसगढ़ महाविद्यालय का, फिर इंदिरा कला संगीत विश्वविद्यालय खैरागढ़ का।
जी।
इतने बड़े प्रदेश में जहां 500 से ऊपर महाविद्यालय हैं, वहां पर केवल पुरातत्व की पढ़ाई इन तीन संस्थानों में हो रही है।
किन जगह पर? हम्म।
तो मैडम अवेयरनेस लोगों के अंदर कहाँ पे आएगा?
जी।
गाइड बनने के लिए जो पढ़ाई पढ़ाई जानी चाहिए, खास करके यदि एक मिनिमम योग्यता की हम बात करते हैं कि उनको पीजी इन आर्कियोलॉजी का समझ होना चाहिए, तो ऐसे छात्र जब तक प्रोड्यूस नहीं होंगे, अपने धरोहरों के प्रति उनके अंदर सजगता नहीं होगी, तो लोगों के अंदर वो सजगता स्वयं कहाँ से लाएंगे और गाइड के रूप में रोजगार कहाँ से खोदेंगे।
हम्म। जी।
मैं आपको बताना चाहता हूं मैडम, विश्वविद्यालय में इसी सत्र से एक नए कोर्स को प्रारंभ किया जा रहा है, जो कि one year PG diploma in museology है।
हम्म। जी। हम्म।
ये बहुत दिन का प्रयास था।
हम्म।
जो पूरे देश में बड़े म्यूजियम्स हैं, जो छत्तीसगढ़ के म्यूजियम हैं, वहां पे क्यूरेटर बनने के लिए, असिस्टेंट क्यूरेटर बनने के लिए, गैलरी असिस्टेंट बनने के लिए जो योग्यता चाहिए वो वो ये डिप्लोमा है, जिसको पीजी डिप्लोमा इन म्यूजियोलॉजी बोलते हैं।
जी। हम्म। जी।
उसका प्रारंभ होने जा रहा है। हमारी कार्य परिषद में उसको स्वीकृति प्राप्त हो चुकी है। मेरा पूरा प्रयास है कि इसी सत्र से वो डिप्लोमा कोर्स प्रारंभ हो जाए और ताकि जो छत्तीसगढ़ की नई पीढ़ी है वो पुरातत्व से जुड़े, म्यूजियोलॉजी से जुड़े और जो एक रोजगार का नया अवसर है, जो सबसे बड़ी समस्या किसी प्रदेश के लिए होती है कि युवा रोजगार खोज रहा है और रोजगार हमारे ही प्रांत में है।
जी। हम्म।
हम बताना चाहते हैं कि लोग रोजगार करने के लिए और राज्यों में जा रहे हैं, वहां पर जाकर के काम कर रहे हैं, टूर, टूरिस्ट गाइड बन रहे हैं, उनको छत्तीसगढ़ में ही रोजगार मिल जाएगा, बशर्ते विश्वविद्यालयों को। और खास करके मैं इस आपके माध्यम से सरकार से निवेदन करना चाहूंगा कि छत्तीसगढ़ में जितने भी महाविद्यालय हैं वहां पर प्राचीन भारतीय इतिहास, संस्कृति एवं पुरातत्व की पढ़ाई पढ़ाई पढ़ा, पढ़ाना स्टार्ट कर दिया जाए, ताकि लोगों के अंदर वो बात पैदा हो जाए।
हम्म।
मैं निश्चित तौर पर इस बात को इस मंच के माध्यम से कहता हूं कि रोजगार का सृजन स्वयं होगा।
जी। और डॉक्टर रविंद्रनाथ मिश्र, आपसे जानना चाहेंगे, जैसा कि आपने कहा कि आ, हम आपने बहुत प्रयास किया कि आ, इस तरह से हिंदी भवन को बचा लिया जाए, आम लोग भी तो प्रयास कर सकते हैं अपनी धरोहरों को सहेज कर रखने का। ये जो आम लोग होंगे ये किस तरह के प्रयास कर सकते हैं और कैसे हम उसमें अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं? अपने विश्व धरोहर को, अपने धरोहर को सहेज रखने में आम जनता की क्या भूमिका होगी?
आम जनता को या युवा पीढ़ी को जागरूकता की आवश्यकता है और इसके लिए सबसे अच्छा काम जो है अपने अध्यापक और अध्येता दोनों कर सकते हैं। ग्रीष्मावकाश में या अन्य अवकाश में जा करके गाँव वालों के बीच बैठ के चर्चा करके कर जागरूकता के बाद, जैसे अभी मिश्र जी ने कहा कि मोढेरा में मैं था गुजरात में, सूर्य मंदिर जहाँ है कोणार्क के बाद में, तो वहाँ मैंने देखा कि एक व्यक्ति एक मूर्ति को स्पर्श कर रहा था, उसी समय दौड़ते हुए एक गन में वहाँ पहुँच गया।
जी।
तो वहाँ और यहाँ तो को के एक प्रकार से इतनी लापरवाही से बहुत सारे अवशेष बिखरे पड़े हैं कि उसको वास्तव में कभी कभी बहुत दुख होता है। बहुत सारी चीज़ जो पुल के नीचे लगे थे वो सब तो हमने म्यूजियम भिजवाया लोगों को कह के, पर जन जागरूकता अच्छा मैं तो बोल के ये अनुभव पाया, मैं संजोग से देश के दस युवा संबंधी नीतियों से जुड़ा रहा और निष्कर्ष से निकाला कि हम जहाँ पर चूक जाते हैं, रुक जाते हैं या झुक जाते हैं, उसका एकमात्र कारण है कि अपने कर्तव्य और दायित्व के निर्वहन करने में युवा पीढ़ी के प्रति या तरुणों के प्रति उतने जागरूक हम खुद नहीं हैं।
जी। जी। हम्म।
अगर बच्चे गांव में जा जा कर के बैठ के बुजुर्गों को या लोगों को बताएं कि सरोवर हमारी धरोहर है, हमारे गांव का मंदिर जो हमारे लिए महत्वपूर्ण है, तो निश्चित मानिए धीरे धीरे जागरूकता आएगी। एक बिंदु हो गया। दूसरा तो यह है कि जैसा आपने कहा था कि जब तक प्राथमिक स्तर से लेकर के हम जिसका मध्य और इसका ये ना होगा, अध्यापन अध्ययन नहीं होगा, तब तक ये नहीं हो पाएगा।
जी।
और इसको करना चाहिए क्योंकि इसमें कोई प्राचीन इतिहास तो निर्विवाद रहता है, उसमें कोई राजनीति के वाली बात ही नहीं रहती, पर अब सबसे ज़्यादा अर्वाचीन में होता है, तो हमको पहल करनी होगी।
जी।
हमने काफ़ी जगह एंशिएंट हिस्ट्री वाला बताया ना कि तीस साल के परिश्रम बाद ये विभाग खुला सका मैं।
जी।
तो मैं तो आज चाहता हूँ कि इतिहास का आश्चर्य मानेंगे कि आज जितने भी नए कॉलेज खोल रहे हैं वहाँ इतिहास नहीं खोला जा रहा है।
हम्म।
कितना बड़ा दुर्भाग्य है छत्तीसगढ़ का।
जी।
और जो इतिहास के विभाग उनको ये भी वो सहयोग नहीं हो पा रहा है। तो वो स, मैं तो कहता हूँ न नागरिक और युवा के सब समझ की आवश्यकता यहाँ पर अफसर लोगों को भी है, जो कि जब तक वो अपने संस्कृति को, अपने धरोहर को अपना नहीं समझेंगे, यहाँ की माटी को अपनी माटी के सुगंध के सक्षम नहीं मानेंगे, तब तक ये विकास संभव नहीं है।
जी।
और निश्चित मान करके चलिए कि मैं मान के चलता हूँ कि हम जो चर्चा कर रहे हैं इससे विचारवान व्यक्ति जो भी सुन रहा होगा तो कुछ तो उनको मिल सकता है, प्रेरणा मिल सकती है। मैं छत्तीसगढ़ पर्यटन बोर्ड में भी मेंबर था छः साल, तो मैंने बहुत कुछ पर्यटन के लिए किया, जैसे उन्होंने कहा पूरा पर्यटन के लिए, तो प्राकृतिक पर्यटन के लिए तो गाइड तैयार करते हैं, पर उसके ऊपर के जो लोग होते हैं वो रुचि न लेते हुए एक प्रकार से उसके कारण ऐसा सब नहीं हो पाता।
हम्म।
जैसे मैं इस हिसाब से कहूँ क्योंकि मैं इस मामले को यूनिवर्सिटी को, कॉलेज को, विद्यार्थियों को सूचना नहीं है, एक ही आदमी बाईस साल बोला है, तो ये ये जब तक रहेगा कि हमको तो ये देखना ना भी कि हम जिस माटी में रहते हैं हमारा कुछ कर्तव्य होता है, तो उस हिसाब से बच्चों से लेकर के बुजुर्गों तक हमको जागरूकता की आवश्यकता है।
जी। हम्म। जी।
और ये जागरूकता की कड़ी जो है वो तरुणाई के सपनों को लेकर के आगे बढ़ने वाली युवा पीढ़ी के ऊपर है।
जी। डॉक्टर नितेश, आपसे जानना चाहेंगे अब कि जब हम बात कर रहे हैं धरोहरों को सहेज कर रखने की और हम बात करते हैं कि इसे अध्यापन और अध्यापन में शामिल करना चाहिए, लेकिन हमने देखा है कि इतिहास में भी कुछ परिवर्तन होने इसे भी हमारे पाठ्यक्रम में शामिल करना चाहिए?
मैडम, बहुत ही अच्छा प्रश्न है आपका। आ, मुझे लगता है कि कोई भी व्यक्ति अपना इतिहास पढ़ना ज्यादा उचित समझता है। कोई भी व्यक्ति इतिहास में अपने दादा, अपने नाना, अपने परदादा को खोजता है। तो जो क्षेत्रीय इतिहास है वो हमसे जुड़ा हुआ इतिहास है, हमारे दादा, हमारे परदादा, हमारे पूर्वजों का इतिहास है।
हम्म।
तो निश्चित तौर पर यदि क्षेत्रीय जो इतिहास है उसको पाठ्यक्रमों में शामिल किया जाएगा तो लोगों का जो इंटरेस्ट है वो विषय के प्रति ज्यादा बढ़ेगा।
जी।
क्योंकि इतिहास एक ऐसा विषय है, आप कोई भी कंपटीशन देते हैं, आप कोई भी प्रतियोगी परीक्षा देते हैं, तो चाहे वो सामान्य अध्ययन के रूप में, चाहे चयनित विषय है। तो मेरा ये कहना है इस मंच के माध्यम से कि निश्चित तौर पर हम लोग चूंकि बोर्ड ऑफ स्टडीज के मेंबर में भी हैं, जो सेंट्रली एक बोर्ड ऑफ स्टडीज बनी है प्रदेश की, उसमें भी हैं, इस बार प्रयास किया गया है क्योंकि इस बार के सिलेबस में, इस बार के पाठ्यक्रम में जो छात्र इसका अध्ययन करेंगे उनको स्थानीय इतिहास पढ़ने को मिलेगा। और जब तक स्थानीय इतिहास को शामिल नहीं किया जाएगा तब तक इतिहास का फैलाव उतना ज्यादा नहीं होगा प्रदेश में।
जी।
तो ये बहुत ही अच्छा प्रश्न था मैडम आपका, और निश्चित तौर पर इसको शामिल किया जाना चाहिए अपने स्थानीय इतिहास को।
जी, आप दोनों ही मेहमानों ने इतने महत्वपूर्ण विचार हमसे साझा किए, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि जो भी धरोहर हमारे पास अब तक मौजूद हैं उन्हें हम सहेज कर रखें, अपनी जिम्मेदारियों को समझें और अपनी जागरूकता के दम पर इन सारे धरोहरों को अपनी आने वाली पीढ़ी के लिए सुरक्षित रखें। किसी और विषय के साथ होगी आपसे मुलाकात, तब तक कीजिए थोड़ी सी प्रतीक्षा, थोड़ा सा इंतजार। नमस्कार।